So let us do question number 28. Question कह रहा है a projectile is projected at some angle. तो किसी एंगल पे, अपन मान लेते हैं थीटा एंगल पे आपने प्रोजेक्टाइल को प्रोजेक्ट करा यू स्पीड से, going towards east in absence of air resistance, then the time period and range of projectile are T N R. तो जब आपने इसको प्रोजेक्ट करा तो कोई विंड नहीं थी, कोई कुछ नहीं था, आइडियल कंडीशंस थी, टाइम पीरियड टी लगा और रेंज इसकी आर थी, मतलब यहाँ से आने पे टी टाइम लगा और रेंज इसकी आर थी। फिर क्वेश्चन बोल रहा है wind starts going towards east, अगर इसी डायरेक्शन में, ईस्ट की डायरेक्शन में विंड स्टार्ट हो जाए ब्लो करना, तो इसका नया टाइम पीरियड हो जाता है टी डैश और नई रेंज हो जाती है आर डैश। तो ये जो नया टाइम पीरियड है और नई रेंज है, इसमें और पुराने टाइम पीरियड और रेंज में आपको उनको रिलेशन निकाल के बताना है। तो देखो जब हॉरिजॉन्टल विंड स्टार्ट हो जाएगी ना, horizontal wind will affect horizontal velocity only. जो भी हॉरिजॉन्टल विंड आएगी वो हॉरिजॉन्टल फोर्स लगाएगी, तो उससे हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी में चेंज आएगा। तो टाइम पीरियड का फॉर्मूला क्या होता है? टाइम पीरियड होता है two U sine theta by G. अब यू साइन थीटा होता है यू वाई, मतलब velocity in Y direction, initial velocity in Y direction. Velocity in Y direction को कौन चेंज कर सकता है? Force in Y direction. Force नीचे लग रहा है ना एम जी, तो जो नीचे की तरफ फोर्स लग रहा है वो ही ऊपर या नीचे वाली वर्टिकल वेलोसिटी को वेरी कर सकता है, और जो हॉरिजॉन्टल में फोर्स लगता है वही हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी को वेरी कर सकता है। तो टाइम पीरियड तो वेरी होने से रहा, क्योंकि टाइम पीरियड तो डिपेंड किस पे करता है, यू वाई पे। सो टाइम पीरियड इनिशियल और फाइनल सेम रहने वाले हैं, चाहे विंड हॉरिजॉन्टल ब्लो हो या ना हो, टाइम पीरियड सेम रहेगा। बात करते हैं रेंज की। रेंज होती है U square sine two theta by G. Sine two theta को क्या लिख सकते हो, two sine theta cos theta, ठीक है। टू को बाहर ले लो, अच्छा टू को बाहर ले लेंगे तो यू साइन थीटा के साथ और यू कॉस थीटा के साथ, तो two U sine theta U cos theta. U sine theta क्या हुआ, यू एक्स, मतलब initial speed in X direction, sorry U cos theta होगा यू एक्स और यू साइन थीटा होगा यू वाई, ठीक है ना। तो रेंज किस पे डिपेंड कर रही है, यू एक्स और यू वाई पे। अब तुमको ये तो पता लग गया कि यू वाई तो, अ, वाई डायरेक्शन में चेंज होने से, फोर्स लगने से चेंज होएगा, जी वैसे ही चेंज नहीं होगा, जी कांस्टेंट है, टू वैसे ही कांस्टेंट है, यू एक्स चेंज हो जाएगा। अगर पार्टिकल की इनिशियल स्पीड एक्स डायरेक्शन में वन मीटर पर सेकंड की है और हवा भी इस डायरेक्शन में चलने लगे तो ये स्पीड कुछ इंक्रीज हो जाएगी। अगर ये स्पीड कुछ इंक्रीज हो जाएगी तो क्या रेंज भी इंक्रीज हो जाएगी? तो हमारी रेंज भी इंक्रीज हो जाने वाली है। तो हमारा आंसर हो जाएगा कि रेंज, नई रेंज तो ज़्यादा होगी और जो टाइम पीरियड होगा वो दोनों केस में बराबर रहने वाला है।